आज हम आपको बताएंगे सच्चिन पालेट से जड़ी कुछ बातें कुछ ऐसी बाते हम आपको बताने जा रहे हैं जो आपने कभी नहीं सुनी होगी सच्चिन पालेट जमुकश्मीर के पूर मुखिमंती वारुक अब्दुल्ला के दामाद है आपको बताते हैं कि उनकी लव स्टोरी कैसी रही आखर सच्चिन पालेट ने मुस्लिम लड़की से शारी क्यों की सच्चिन पालेट ने अपनी पढ़ाई एरफोर्स बॉल भारती स्कूल नई दिल्ली से की बी-ए की डिग्री दिल्ली अनिवस्टी से लेने के बाद गाजियाबाद के आई-म्टी से मार्केटिंग में डिप्लोमा लिया आगे की पढ़ाई के लिए वह लंडन चले गए और अम्बी-ए की डिग्री लंडन की पैंसिल्वोनिया स्टुनिवस्टी से की यहां उनकी मुलाकात फारुक अब्दुल्ला की बेटी सारा अब्दुला से हुई कुछ दिनों बाद दूँ एक दूसरे को डेट करने लगे सचीन के भारत वापस आने के बाद दूनों फोन और इमेल की जरीए बात करने लगे करीब तीन साल तक एक दूसरे को डीट करने के लिए बात जब सचीन और सारा ने अपने प्यार के बारे में परिवार को बताया तो मजब की दिवार खड़ी हो गई क्योंकि सचीन हिंदू और सारा मुस्लिम परिवार से थी दोनों के परिवार ने शादी के लिए मना कर दिया खबरों की माने तो उनके पिता फारुक अब्दुल्ला ने उनसे इस बारे में बात करने से ही मना कर दिया था लेकिन सारा ने हार नहीं मानी सारा की तमाम कोशिचों के बात भी जब उनके पिता नहीं माने तो जनवरी 2004 में किसी की परवा किये बिना सारा और सची ने शादी कर ली इस शादी में सारा के परिवार का कोई सदस्त शामिल हुआ लेकिन समय के साथ अब्दुल्ला परिवार ने भी दोनों के रिष्टे को स्विकार कर लिया तो ऐसी जानकारिया हम आपको हर रोज देते रहेंगे आप देखते रहें गमासान.com